इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। VH तीन Vaginal Soft Gelatin Capsule कई दवाओं से मिलकर बना है जो योनि स्राव से जुड़े विभिन्न प्रकार के योनि संक्रमणों के इलाज के लिए लिया जाता है। यह संक्रमणकारी सूक्ष्मजीवों के विकास को रोककर संक्रमण के खिलाफ लड़ता है। यह संक्रमण के आगे फैलने से भी रोकता है। VH तीन Vaginal Soft Gelatin Capsule का इस्तेमाल लेबल निर्देशों के अनुसार या आपके डॉक्टर द्वारा सुझाए गए अनुसार किया जाना है। यह दवा केवल योनि पर लगाने के लिए है। आपको इसे लगाने से पहले और बाद में अपने हाथों को धोना चाहिए। सबसे अधिक लाभ पाने के लिए सोने के समय पर नियमित रूप से इसका इस्तेमाल करना सबसे बेहतर है। अगर गलती से दवा आंख या मुंह में संपर्क आ जाती है तो आपको इसे तुरंत धोना चाहिए। इस दवा के बेहतर असर के लिए इलाज का कोर्स पूरा किया जाना चाहिए, चाहे आप बेहतर महसूस कर रहे हों। निर्धारित से अधिक खुराक में इसका इस्तेमाल न करें। VH तीन Vaginal Soft Gelatin Capsule से कुछ हल्के साइड इफ़ेक्ट हो सके हैं, जैसे हल्के जलन और लगाई गई जगह पर जलन होना। अगर यह साइड इफ़ेक्ट समय के साथ ठीक नहीं होते हैं या स्थिति अधिक खराब होती जा रही है तो डॉक्टर को सूचित करें। किसी भी तरह की एलर्जी यानी कि रैशेज, खुजली, सूजन, सांस की कमी आदि के मामले में तुरंत मेडिकल सहायता पाने के लिए कॉल करने की सलाह दी जाती है। इसका उपयोग करने से पहले अगर आपको कोई बुनियादी बीमारी है या किसी भी स्वास्थ्य समस्या के लिए दवाएं ले रहे हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। बाहर से इस्तेमाल की जाने वाली दवाएं आमतौर पर अन्य दवाओं से प्रभावित नहीं होती हैं। हालांकि अगर आप सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए कोई दवा ले रहे हैं तो यह आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। अगर आपको इस दवा से ज्ञात एलर्जी है तो आपको इस दवा का इस्तेमाल करने से बचना चाहिए और अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। इलाज के दौरान आपको ठीक होने की रफ्तार को बढ़ाने के लिए उचित व्यक्तिगत स्वच्छता का पालन करना होगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।